नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता साल 2020 अब तक ना जाने कितनी बड़ी और दिगज हस्तियों को हमसे छीन चुका है गुरुवार सुभा के शुरुवात भी ऐसी ही एक दुखत खबर के साथ हुई है मसालों के बादशा कहे जाने वाले MDH मसालों के किंग धरंपाल गुलाटी का 98 साल की उम्र में हार्ट एटेक्स से निधन हो गया क्या आपको पता है धरंपाल गुलाटी ने अपने जिन्दगी में बहुत संघर्ष करने के बाद कामियाबी हासिल की थी एक वो वक्त भी था जब धरंपाल गुलाटी दिल्ली की सडकों पर तांगा चला कर अपना पेट भरने के लिए मजबूर थे पाकिस्तान के सियाल कोट में 27 मार्श 1923 को धरंपाल गुलाटी का जन्द हुआ था उन्होंने भारत पाकिस्तान बटवारे के बाद दिल्ली में शरण ली और अपना गुजारा करने के लिए दिल्ली की सडकों पर तांगा चलाया समय बदला और उन्होंने अपनी जीविका को आगे बढ़ाने के लिए अपने पुष्टैनी कारोबार यानि के मसालों के कारोबार को आगे बढ़ा दिया धीरे धीरे ये कारोबार फैलता गया और महाशियन दिहट्टे यानि की MDH का नाम एक ब्रैंड के तौर पर लिया जाने लगा बहुत साल पहले एक न्यूस चैनल को दिये गए इंटरव्यू में धरमपाल गुलाटी ने अपने शुरुवाती जीवन पर बात की थी और बताय था कि पांचवी क्लास में मुझे टीचर ने डाटा था तब मैंने स्कूल छोड़ दिया था फिर मैं बड़ा हुआ तो मेरे पिता जी ने अपनी दुकान पर बैठा दिया कुछ साल तक मैंने हार्डवेर का काम भी किया और फिर मैंने वो भी छोड़ दिया धरमपाल गुलाटी ने बताय था कि फिर मैंने सडकों पर घूम घूम कर मेहंदी का काम करना शुरू किया मेहंदी के काम के बाद पिताजी के साथ मसाले का काम शुरू किया कि बटवारे के वक्त सब कुछ खत्म हो गया जब मैं दिल्ली आया तो मेरे पास महद गिने चुने पैसे थे उन्ही से मैंने अपना तांगा खरीदा और उसको सडकों पर चलाना शुरू किया तांगा चलाते वक्त बहुत बिक्कतों का सामना करना पड़ता था हाला कि फिर मैंने ये भी छोड़ दिया और अपने पुछतेनी काम को शुरू किया तब से लेकर अब तक अपनी कड़ी मेहनत और लगन से धरंपाल गुलाटी ने अपना खुद का एमपायर खड़ा किया यकीनन तांगा चलाने से लेकर अर्बो खर्बो की संपत्ति जुटाने तक का ये संघर्ष बेहद प्रेड़ना दायक है MDH मसालो के बादशा धरंपाल गुलाटी से जुड़ी ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जबूर बताईगा